जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए क्या गृहस्थ जीवन में रहकर भी हनुमान जी की पूजा उपासना साधना कर सकते हैं? तो आज की वीडियो इसी विषय पे होने वाली है, हमारे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा सदैव आपके ऊपर बनी रहे और मेरी माई जगत जननी की कृपा भी सदैव आपके घर में हमेशा अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय माता दी। गृहस्थ जीवन में रहकर भी सभी कृपाएं प्राप्त की जा सकती हैं या नहीं? हनुमान जी की कृपा में विशेष ब्रह्मचारी का परहेज, साथ में गृहस्थ जीवन में दंपति जो होते हैं वो देखते हैं कि हमें हनुमान जी की अगर साधना करनी है तो उसके नियम होते हैं, ये है।
नियम होते हैं।
पहली बात तो हनुमान जी की अगर आप कृपा प्राप्त करना चाहते हो, हनुमान जी की कृपा सबके लिए एक समान है। हनुमान जी की जो कृपा है वो हनुमान जी की तो है ही नहीं, वो तो गृहस्थी की ही कृपा है। हनुमान जी का बल हनुमान जी का बल खुद का बल तो है ही नहीं, वो तो गृहस्थी का ही बल है। हनुमान जी की कृपा उनकी खुद की कहाँ है, कहाँ से उनके पास बल है? उनके पास तो कोई बल है ही नहीं। अब आप सोचोगे ये गुरु जी क्या बोल दिया आपने। देखिए हनुमान जी का जो बल है वो प्रभु श्री राम की कृपा है और राम की कृपा जो है वो पूरे संसार में है। उन्होंने राम की कृपा को जागृत किया है, जगाया है। राम नाम की कृपा जिसकी जाग जाती है, और राम, और आपको पता है कि मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम जो थे वो गृहस्थी थे। उनकी कृपा, माता सीता की कृपा सदैव हनुमान जी के ऊपर कलयुग में आशीर्वाद बना के रखती है। चारों युग प्रताप तुम्हारा, चारों युगों में प्रताप है हनुमान जी का, और कलयुग में विशेष तौर पर है। प्रभु श्री राम की कृपा उनके ऊपर सदैव उनके साथ रहती है। और गृहस्थ जीवन वाला व्यक्ति भी अगर हनुमान जी की पूजा करता है, कुछ छोटे छोटे नियम, अगर आप सोचते हो कि हम परमानेंट ही अपने जीवन के अंदर क्या हनुमान जी को हम खुश नहीं कर सकते, देखिए कोई टारगेट की पूजा मत कीजिए। आप खुले तौर पर हनुमान जी का पूजा पाठ जो है स्टार्ट कर दीजिए गृहस्थ जीवन में। पति पत्नी क्या नहीं कर सकते ये सोचो, और क्या कर सकते हैं। अगर पति और पत्नी दोनों अर्धनारीश्वर हैं, भगवान शिव की कृपा है, तो आप सोचो कि जिसके ऊपर शिव की कृपा है, और शिव जी के शंकर भगवान के ग्यारहवें रुद्र अवतार सिर्फ हनुमान जी महाराज।
तो उनकी कृपा भी आपके ऊपर सदैव बनी रहेगी। अब आप सोचो कि गृहस्थ जीवन में मान लीजिए आप अगर सुंदरकांड का पाठ करते हो, पति पत्नी संग में मिलकर आप सुंदरकांड का पाठ कर सकते हो। अब आपके मन में ये इस प्रकार का भ्रम उत्पन्न हो जाएगा कि मैं महामारी के समय पे आ गई हूं, अब मैं पाठ नहीं कर सकती, ये तो पाठ खंड खंडित हो जाएगा। सबसे बड़ी बात, मैंने आपको एक बात बोली कि अर्धनारीश्वर की कृपा चलती है। किसकी? स्वयं शंकर भगवान की कृपा। और शंकर भगवान के हृदय में प्रभु श्री राम बसते हैं और राम जी के हृदय में शिव जी बसते हैं। अब आप सोचो, जब आप पाठ पूजा करते हो, किसी भी पाठ पूजा का संकल्प लेकर चलते हो, तो आप पति पत्नी दोनों मिलकर यह संकल्प लीजिए कि चाहे मैं करूं चाहे मेरी पत्नी करे, पाठ तो हम दोनों का ही माना जाए और पुण्य भी जो भी कृपा बटे हम दोनों पे ही बटे। और हम उस कृपा को प्राप्त करने या कोई टारगेट या कोई इच्छा के लिए अगर आप पाठ करते हो या अपनी वैसे ही मनोकामना के लिए कर रहे हो, तो पति पत्नी दोनों मिलकर भी आप वो पाठ को कर सकते हो। जब अब मन में ये रह गया कि पाठ अगर आप कर रहे हो और कहीं बाहर जाना पड़ जाए, तो अगर एक घर पे है एक वहां है और पोजीशन ऐसी हो जाए, तो सबसे बड़ी बात ये होती है कि जहां भी आपके पति जाते हैं वो कहीं भी जाए, अपने सच्चे मन से हृदय से भी पाठ पूजा कर सकते हो। हनुमान जी की पूजा करने में ढोंग दिखासे की जरूरत नहीं है, किसी भी प्रकार की छल और कपट की जरूरत नहीं है, कोई दिखावे की जरूरत नहीं है। वो तो एकमात्र राम नाम कहने से भी प्रसन्न हो जाते हैं। अगर राम नाम की माला का भी जाप आप करते हो, गृहस्थ जीवन में रहकर करते हो, लेकिन नित्य करते हो, कोई भी कार्य अगर नित्य किया जाए तो उस कार्य के अंदर ऊर्जा अपने आप ही प्रभावित होने लग जाती है, अपने आप ही उस कार्य से ऊर्जा उत्पन्न होने लग जाती है। आप अगर लगातार कोई भी कार्य करते हो, उस कार्य से आपकी ऊर्जा ऐसी बनने लग जाएगी आपको पता भी नहीं लगेगा। और गृहस्थ जीवन में रहकर आप हर पूजा को संभव कर सकते हो, क्योंकि अगर पति पत्नी में मेल है, एकता है, तो दंपति जीवन में रहकर इतना सुखमय प्राप्त कर सकते हो आप। उस जीवन को आप स्वयं कहोगे हनुमान जी के हम भगत हैं। क्या पति पत्नी हनुमान जी के भगत नहीं बन सकते? ये क्वेश्चन था किसी का, ये किसी का क्वेश्चन था, तो मैंने ये उत्तर आपको दे दिया कि आप गृहस्थ जीवन में रहकर भी हनुमान जी की पूजा कर सकते हो। कुछ मर्यादा रखनी है वो आपके ऊपर है। हनुमान जी ने ये नहीं कहा कि आप ब्रह्मचारी रहकर ही मेरी पूजा करो, हनुमान जी ने इस बात को कहीं नहीं कहा। हनुमान जी स्वयं ब्रह्मचारी हैं, स्वयं ब्रह्मचारी हैं। और ब्रह्मचारी का मतलब ये होता है कि अपने मन की इच्छाओं पे कंट्रोल करना, अपने अंतर मन की इच्छाओं पे कंट्रोल करना।
आप किसी भी, अगर आप ब्रह्मचारी रहकर हनुमान जी की पूजा कर रहे हो और किसी स्त्री को अपने मन में कल्पना भी कर रहे हो तो भी आपका ब्रह्मचारी खंड है, तब भी आप ब्रह्मचारी नहीं हो। ब्रह्मचारी का मतलब है अपनी समस्त इंद्रियों पे कंट्रोल करना सीखना इस चीज पे, ताकि आपका कोई भी अभद्र शक्ति आपके शरीर के अंदर वास ना कर सके, आपको हिला ना सके, आपके जो माइंड है उसको कंट्रोल ना कर सके। क्योंकि शक्ति जो है आप स्वयं उत्पन्न होगी जब आप ब्रह्मचारी रहोगे। और ब्रह्मचारी के अंदर शक्ति तो है, लेकिन ब्रह्मचारी का मतलब होता है अपनी समस्त इंद्रियों पर कंट्रोल करना ही होता है। और हर प्रकार के मन, इच्छा, हर प्रकार का अहंकार, उसको अभी त्याग करना पड़ेगा। हर प्रकार का सिस्टम आपको अगर चाहिए तो इसके ऊपर भी हम एक वीडियो बनाएंगे कि ब्रह्मचारी का क्या असली मकसद है क्या। कई लोग सोच रहे हैं कि ब्रह्मचारी यही है, गृहस्थ जीवन से दूर रहो और पत्नी से दूर रहो और शादी ना करो, यही ब्रह्मचारी।
शादी शादी
अरे ब्रह्मचारी रहकर कम से कम दूसरी स्त्रियों के प्रति अगर विचार ही गलत हो गए तो ब्रह्मचारी तो खंड हो गया, तो ब्रह्मचारी उत्पन्न हुआ ही नहीं। तो इसी प्रकार से आप विवाह करके भी आप हनुमान जी की पूजा आपकी खराब नहीं होगी। आप विवाह करके भी पति पत्नी भी आप मर्यादा रहकर मंगल शनि का भी परहेज कर कर आप आराम से ब्रह्मचारी रह, रहना है तो रह सकते हो। अगर नहीं रह सकते हो तब भी आप अंतर मन से आप प्रभु से प्रेम करते हो, लेकिन अपने जीवन में उस चीज को नहीं छोड़ना चाहते हो, तब भी आपकी पूजा स्वीकार होगी, हंड्रेड वन परसेंट स्वीकार होगी। मैं दावा देकर कहता हूं आपको, अगर आपका मन सच्चा है हनुमान जी के प्रति। हनुमान जी ने यह नहीं कहा कि ब्रह्मचारी करके ही मेरी पूजा करो, सच्चे मन से आप पूजा करो, कोई भी पूजा करो सच्चे मन से करो, अंतर की आत्मा से करो, आत्मा परमात्मा।
सब स्वीकार।
अगर गृहस्थ जीवन में रहकर आपको प्राप्ति हुई है, क्या ऋषि मुनि भी तो गृहस्थ जीवन में रहकर संतान उत्पन्न नहीं करते थे? क्या वो भगवान की प्राप्ति नहीं करते थे? क्या आपने देखा गौतम ऋषि ने जब अहिल्या को श्राप दिया था, क्या वो गृहस्थ जीवन में नहीं थे? क्या उनके पास सिद्धियां नहीं प्राप्त हुई? क्या उनको शक्तियां नहीं प्राप्त हुई? ये तो आपके ऊपर डिपेंड होता है कि आप चाहे ब्रह्म, कई बार ऐसा भी होता है ब्रह्मचारी रहकर भी वो चीज नहीं प्राप्त कर सकते आप जो गृहस्थ जीवन में रहकर प्राप्त कर सकते हो। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी।